सांड्वीच बनाने की सामगरी घी, अड़ी पत्ता, चावल, उडित दाल, मिर्ची, कच्चे केले, गरम किया हुआ दही, सोडा, नमक, शक्कर, तेल, इमली, दालिया और पुदीना अब हम इसमें, अब हम मिर्ची का पेस जाल लेंगे, उसको थोड़ा फ्राय होने देंगे, चाच्चे केले का स्मैक मैश किया हुआ रहली डाले, नमक डाले, हमारी भाजी रेडी है, गोल में सोडा, नमक और दही हम डाले, इसको हम अच्चे से हिला लेंगे, थाली रेडी है हम इसको कट करके पीस करेंगे, बॉक्स शेप में कट कर ले, ये देखो ब्रेड के जैसे, ये एकदम पॉफेक्ट बॉक्स शेप में तीकी चट्नी बनाने के लिए हमने लिए मिर्ची, कड़ी पत्ता और पुदीना, इसका पेस्ट बना लेंगे, हमने इनमली को उबाला है अब आगे देखो, ये उबल रही है, ये गाड़ी होने के बाद हम इसको नीचे ले लेंगे, देखो अभी अपनी चट्नी गाड़ी हो चुकी है, ये साइड को हमने तीकी मिटी चट्नी लगा लिए, अब ये स्टॉफिंग रडी है, वोल्डन ब्राउन होने तक उसको किया है, तीकी मिटी चट्नी के साथ अमने डेकोरेशन किया है, और खमन डोक लेके फिंगर चिप्स फ्राइ किया है, वो फिंगर चिप्स जाना है.